Hello friends, welcome to Easy Notes 4u Online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, UGC NET 2024 की तैयारी हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं, लेकिन ऐसे में ये देखना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है कि किस तरीके के क्वेश्चन पेपर जो कि लेटेस्ट पूछे गए हैं उनको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे पता चल जाएगा किस तरीके के नए क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और पैटर्न कैसा आ रहा है। तो यहाँ पर आपके सामने 7 दिसंबर 2023 का जो लास्ट पेपर हुआ है दिसंबर में, वो आपको शो करने जा रहे हैं शिफ्ट 2 का। तो सब लोग एक बारी लाइव आ जाइए और एक बारी जरा थम्स अप कर दीजिए अगर आप सभी को ऑडियो विजुअल क्लियर है। जल्दी से यहाँ पर थम्स अप कर दीजिए जिससे कि ये कंफर्मेशन हो जाए कि हाँ भाई प्रॉपर सबको दिख रहा है, विजुअल है और मेरी आवाज़ सबको पहुंच रही है। यहाँ पर मैं आपको डीआई का क्वेश्चन भी दिखाने वाली हूँ कि 7 दिसंबर 2023 में शिफ्ट 2 में किस तरीके के क्वेश्चन डीआई में पूछे गए, उनको सॉल्व कैसे करना था, थ्योरी में जो क्वेश्चन आए वो कैसे सॉल्व होने थे। तो ये सारी चीजें ना सिर्फ क्वेश्चन पेपर विद एक्सप्लेनेशन हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो जल्दी से सब लोग आ जाइए। हर हर महादेव, गुड इवनिंग एवरीवन। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। केपी ने कह दिया है कि क्लियर है, तो भाई क्लियर है मैदान, तो चलते हैं आगे। पहला क्वेश्चन यहाँ देखिए, और ये वाला क्वेश्चन सेम आपके पीवाईक्यू में रिपीट हो चुका है, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में ये रिपीट हो चुका है। ये वाला क्वेश्चन बहुत इजी है, आप लोगों ने इसको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले यहाँ पर स्टेटमेंट को पढ़ना जरूरी है। स्टेटमेंट है कि एक टेबल दिया गया है और वो टेबल है किसका, एस राज्य का, यानी एक स्टेट है, एस स्टेट मान लिया है उन्होंने, जहां पे 2016 से लेके 2022 के 7 वर्षों के 6 विभिन्न नगरों में, यानी एक स्टेट है, मान लीजिए एस फॉर क्या हो गया, सिक्किम हो गया है, या कोई हम स्टेट बोल सकते हैं, एक स्टेट ले लिया हमने, उसमें अलग-अलग यहाँ पे नगर बना दिया है। जैसे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में अलग अलग जो नगर है या टाउन है, ठीक है, उनका डेटा दिया गया है। अब इस डेटा के आधार पर ही हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर 1 है कि नगर ई और एफ, नगर ई कहाँ है, ये रहा, नगर एफ कहाँ है, ये रहा, के संदर्भ में कुल मिलाकर 2021 में ई और एफ 2021 में कुल मिलाकर निर्मित भवनों की संख्या और 2017 में निर्मित भवनों की संख्या का और 2017 में निर्मित भवनों की संख्या का अंतर कितना है। 2021 और 2017 का डेटा है जिस पे काम करना है। तो जल्दी से आपको डिफरेंस बताना है कि ई और एफ को मिला करके in the context of town E and F together, what is the difference between the number of building constructed in 2021 ई एफ कहाँ, ये रहा, ई एफ को काउंट कर लीजिए। सेम ऐसे ही यहाँ पर अगर हम 2021 की बात करें हैं, 2017 को काउंट कर लीजिए। इन दोनों को काउंट करने के बाद आपस में इनको माइनस कर देंगे तो आपका जो आंसर है वो आ जाएगा। राधे राधे एन कुमार। अभी मैं आर्यन यही चीजें मैं बता रही हूँ, इसी के बाद ही मैं आप लोगों को मॉक टेस्ट कैसे होगा वो भी आप लोगों को बताऊंगी और यहाँ लाइव क्लास में मॉक टेस्ट करवाऊंगी, ठीक है। शिवानी ज्वाइन बटन से बेटा आप ज्वाइन कर सकते हो। मैसेज सेंटर पे भी अगर आप देखो तो वहां पर भी आपको ज्वाइन बटन आराम से मिल जाएगा। ज्वाइन बटन देखो प्रोफाइल में हमारे, वहां से ज्वाइन कर सकते हो, मेंबरशिप ले सकते हो और अगर आप चाहो तो डायरेक्टली टेलीग्राम पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सो डोंट वरी। तो यहाँ पर आ, अगर हम बात करें केपी का आंसर आ गया है 830, सही होगा कि नहीं होगा? कितना आंसर होगा? 430। ई और एफ में 2021 में, जैसा कि हमने क्या कहा था, 2021 के डेटा को काउंट करिए, 2017 के डेटा को काउंट करिए, लेकिन किसके लिए? ई और एफ के लिए। जब जोड़ेंगे 4910, 2017 में जोड़ेंगे तो 4480, इन दोनों को आपस में माइनस करेंगे तो कितना बनेगा? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो क्लासेस हैं आप सभी को दी जाती हैं। अगर आप में से लगता है सभी को फ्री है, लेकिन जिसको लगता है कि नहीं भाई अगर हम कोई बैचेस लेते हैं तो वहां पर हमें काफी ज्यादा पैसा देना पड़ता और प्रॉपर स्टडी नहीं मिल पाती, लेकिन अगर हम मैडम को सपोर्ट करेंगे, मेंबरशिप लेंगे तो मैडम और अच्छे कंटेंट हमको प्रोवाइड कर पाएंगी, क्योंकि पीडीएफ वगैरह परचेस करने में भी टाइम लगता है। तो अगर आप चाहते हो कि नहीं हमें और अच्छी चीज़ें मिले और अच्छे कंटेंट मिले तो आप लोग मेंबरशिप ले सकते हो और ये सारा स्टडी मटेरियल जो हमारा है ये सारी चीज़ें आपको हमारे टेलीग्राम, हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, क्योंकि वेबसाइट को ऑपरेट करने के लिए भी एक फंड की ज़रूरत होती है, तो इसलिए एक छोटा सा सपोर्ट जो भी करना चाहते हैं वो हमारी मेंबरशिप ले सकता है। तो यहाँ पर आपके सामने ये क्वेश्चन का आंसर किसको किसको समझ में आ गया? शिवानी कोई बात नहीं, अभी यहाँ पर जब मैं क्लास ले रही हूँ सब कॉन्सेंट्रेट करो, क्योंकि जिस तरीके से बेटा मैं आप लोगों को बताऊंगी ना कि ऐसे काम करना है, तो वैसे ही यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे ना तो डिफिकल्टी नहीं आएगी। अदरवाइज एग्जाम में यही क्वेश्चन इतने टफ लगेंगे कि आपको लगेगा कि अरे अब करें क्या। जय श्री राम बेटा।
खुद से समझ में नहीं आते हैं क्वेश्चन, बट अभी देखो समझ में आएंगे। क्वेश्चन नंबर टू पे चले जाओ। सबसे पहले जब भी डीआई सॉल्व करो स्टेटमेंट को पढ़ो। स्टेटमेंट के पढ़ने के बाद देखो यहाँ पर कोई डेटा तो नहीं दिया गया है, इसमें नहीं दिया है, इसमें सारा डेटा हमें कैलकुलेट करना है इस टेबल से। फिर इन्होंने कहा है कि नगर बी, नगर बी कहाँ है, यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे ना आपको सब समझ में आएगा। नगर बी कहाँ है, नगर बी रहा ये। नगर बी में सातों वर्षों में कितने वर्ष हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात। निर्मित भवनों की कुल संख्या कितनी है, यानी इन्होंने कहा है ये बी को आप टोटल कर दीजिए पूरा और बताइए आपका आंसर क्या है। एडिशन वाला क्वेश्चन है, सिर्फ बी को कैलकुलेट करना है, बी का आंसर सिर्फ जोड़ के बताइए कितना होगा। देखते हैं सबसे फास्ट कैलकुलेशन। सिर्फ बी में इन्होंने कहा जितने भी कंस्ट्रक्ट हुआ है कितना हुआ है वही आपका आंसर होगा। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Question number two. Thank you Shilpi. Answer करो रंजना बेटा, प्रियंका, हरीश, आंसर आना चाहिए। देखते हैं सबसे पहले कैलकुलेशन कौन कर लेगा। जल्दी से जोड़िए क्वेश्चन को। पच्चीस सौ, पच्चीस सौ अड़सठ, छब्बीस सौ चालीस, छब्बीस सौ सत्तर, सत्तानवे, बानवे, अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ। टोटल करेंगे तो टोटल सिर्फ संख्या पूछी है इन्होंने और कुछ नहीं कहा। इन्होंने कहा भैया हमें सिर्फ जोड़ के बता दो टोटल कितने उन्होंने भवन या कितने यहाँ पे उन्होंने जो है बिल्डिंग्स बनाई, सिर्फ इतना पूछा है बी नगर में। अब यही चीज है टाइम का। नेहा का आंसर है सोलह दो सौ, सोलह दो सौ। प्रियंका ने कहा है बी। कैलकुलेट करेंगे अठारह हजार आठ सौ सत्तर होगा टोटल। मैंने क्या कहा, सिर्फ आपको बी को टोटल करना है, एडिशन सिंपल सा जोड़ना था आपको, सिंपल सा जोड़ का क्वेश्चन है, जोड़ जिसे हम कहते हैं ऐड करना, एडिशन करना, सिर्फ बी स्टेट को जोड़ना था। तो सी कैसे हुआ, बी कैसे हुआ और सोलह हजार दो सौ कैसे आए नेहा? बच्चे आप आराम से कर सकते हो, सिर्फ जोड़ना है, जोड़ करके सिर्फ आंसर करना है। कमल एक बारी रिफ्रेश कर लो बेटा। ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया आप लोगों को?
एन कुमार बी कैसे होगा बेटा? सिर्फ मैंने कहा है यहाँ पर इन्होंने सिर्फ बी की बात करी है, सिर्फ बी में इन्होंने कहा है सातों वर्षों के लिए। कभी-कभी ये लोग लिख देते हैं, मान लीजिए बी में, अ, 2018, 2019 का बताइए, या सी में, अ, 2021 या 2022 का बताइए, तो आपको ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। बट यहाँ इन्होंने कहा बी में जितने भी सातों यहाँ पे ईयर दिए गए हैं उसको टोटल करके आंसर बताना है, और टोटल आंसर है 18,870। सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है। पेन कॉपी नहीं ली थी, चलो अगली बार से पेन कॉपी लेके बैठो। क्वेश्चन नंबर 3, 2020 से 22 तक, 2020 से 22 तक निर्मित भवनों की कुल संख्या सटीक रूप से निम्न में से कितने शहरों में 8500 से अधिक है? Total number of building constructed over the year from 2020 to 22 is more than 8500 in exactly towns. कितने टाउन्स में? तो आपने क्या करना है, जैसे कि मान लीजिए ए है तो ए में आप टोटल कर लीजिए इन तीनों का, 20, 21, 22, ठीक है। ऐसे ही बी का टोटल करिए। अब यही चीज है यहाँ पे, इन तीनों का टोटल कर लीजिए, इसका टोटल कर लीजिए, इसका टोटल करिए, यहाँ पे इसका टोटल हो जाएगा, इसका टोटल करिए और तीनों का यहाँ पे टोटल करिए। अगर आप कैलकुलेशन करना चाहते हो और थोड़ा दिमाग रखते हो तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में क्या दिखाई दे रहा है, 3 3 6 3 9, यानी ये संख्या तो पहले ही हमारे पास स्टार्टिंग में 9 से शुरू हो रही है। फिर दूसरी संख्या 2 2 4 5 6, यानी ये तो नहीं हो सकती क्योंकि 1 2 लगेगा आगे। फिर है 3 3 6 3 9, ध्यान से देखो 3 से स्टार्ट है, 3 3 अगर जोड़ोगे तो लास्ट में 3 3 से आगे ही बढ़ेगा, 9 से ज्यादा होगा कम नहीं होगा। 3 3 6 3 9, ठीक है। फिर ऐसे ही 2 2 4 6, 6 से ज्यादा ज्यादा 7 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 2 2 4 5 6। तो कितने यहाँ पे संख्या है, यहाँ पे टोटल कर सकते हैं। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 8500 से अधिक है। और जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ संख्या 9000 के करीब जा रही है, ये भी 9000 के करीब जा रही है, ये भी कितनी निकली संख्या, सिर्फ 3 संख्या ऐसी निकली जो 9000 के करीब जा रही है, बाकी सारी की सारी यहाँ पे, अ, जो है उससे कम जा रही है। और यहाँ पे इन्होंने कहा है कि 8500 से ज्यादा जानी चाहिए, क्वेश्चन में ही लिखा है 8500 से ज्यादा जानी चाहिए। ये क्वेश्चन समझ में आ गया?
हेलो जुल्फी, ये वाला समझ में आ गया। अब अगर ध्यान से देखो, जैसे कि हमने पहले कहा कि ये 9 है यहाँ पे आ रहा है, ठीक है ना। दूसरी संख्या हमने कहा नहीं, देखो 2 2 से जुड़ा है, 2 2 4 2 6 7 या 8 हो जाएगा, लेकिन आगे नहीं बढ़ पाएगा। फिर यहाँ पर आप देखो, फिर 9 यहाँ आ गई, 9 यहाँ, 9 से ज्यादा आ गई यहाँ पे। हमें कितनी निकालनी थी, 8500 से ज्यादा निकालनी थी। तो हमारा वो कैलकुलेशन कितना शॉर्टकट था। शिल्पी, या तो बेटा सबको जोड़ लो, यानी कि ए में या तो आप ऐसा करो, आपको फिर लगातार जोड़ना पड़ेगा, जैसे यहाँ जोड़ा है, यहाँ पर 2020, 21 और 22 का, 2020 से 22 का डेटा बोला है, तो या तो आप इन तीनों को इस तरीके से जोड़ लो जैसा कि यहाँ दिखाया गया है, ए को जोड़ लो, ए को ये देखो यहाँ पे 20 से 22 का डेटा जोड़ लिया, सेम ऐसे ही बी को जोड़ लो। हमने तो शॉर्टकट किया है, ये लॉन्ग प्रोसेस है, अगर वैसे नहीं आता है भाई, कंटिन्यू अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो वो भी आपको समझ में आ जाएगी ट्रिक। डी को हमने यहाँ पे कैलकुलेट जोड़ा है, जोड़ने का मतलब है यहाँ पे संख्या कितनी आई, ग्यारह दो सौ सोलह। ई को जोड़ दिया, सेम ऐसे ही यहाँ पे ई की संख्या ली, एफ को जोड़ा, यहाँ हमने एफ की संख्या ली। इन्होंने कहा ऐसी कितनी यहाँ पे कितने शहर हैं, कितने शहर हैं जिसमें कि 8500 से अधिक की संख्या है। 8501 तो हमारी ये रही संख्या, 8400 है तो उससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे 9000 ऊपर है, 11216, तो कितनी संख्या है, 3 संख्या है, इसीलिए ये जो हमारा आंसर है कितना निकलेगा, 3 निकलेगा। अब समझ में आ गया? बिल्कुल नेहा, वो भी करवाती हूँ बेटा, ठीक है, मैं सारे Question Paper करवाऊंगी, समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर 4, एस राज्य में, ये पूरा का पूरा ही एस राज्य है, एस राज्य में 16 में निर्मित, 16 में निर्मित भवनों की कुल संख्या, यानी 16 में जितने भी यहाँ पे र-, वो हैं आपके नगर, उन सबको टोटल कर लीजिए। 18 में निर्मित, अब 18 को टोटल कर लीजिए। जब ऐसे बात करी जाए 16 या 18 की, तो हमने कैसे काउंट करना है, इन सबको काउंट करना है, ठीक है, इन सबको हमें काउंट करना है। जल्दी जल्दी कैलकुलेशन करना शुरू करिए। सेम ऐसे ही यहाँ पे चले जाएंगे हम, 18 को काउंट करिए, 18 को काउंट करिए। फिर उन्होंने लिखा है 16 में और 18 में निर्मित भवनों की कुल संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है।
फाइनल आंसर की में गलत दिया है ना, ये प्रियंका ऐसे ही करते हैं ये लोग, है ना, कहीं पर भी इनको जो आंसर देना होता है वो वही चीज करते हैं, लेकिन हमें अपने आंसर कंफर्म होने चाहिए। तो जल्दी से बेटा 16 में बताइए कितना हुआ और 18 का टोटल कितना हुआ। 2016 और 2018 का टोटल बताइए। फिर इन्होंने कहा, अब कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैम 16 वाले को ऊपर लिखे या 18 वाले को ऊपर लिखे, कंफ्यूजन होती है ना किससे हम परसेंटेज निकालें। तो 2016 में निर्मित भवनों की कुल संख्या 2000, यानी कि जो संख्या स्टार्टिंग में लिखी होती है मोस्टली वही ऊपर आती है, तो 2016 और वही संख्या छोटी होती है। वहीं 2018 में निर्मित भवनों की कुल संख्या का, अब देखना 2018 की संख्या बड़ी होगी, बड़ी संख्या जनरली नीचे आती है। तो 16 और 18 का डेटा कौन बताएगा मुझे टोटल करके? प्रियंका ने बताया 94%, सही आंसर है भाई 94%। अगर आप देखो 2016 में कितनी संख्या है, 16,220, यानी कि छोटी संख्या ऊपर है, छोटी संख्या हमेशा ऊपर आती है। सेम ऐसे ही 18 में देखिए 17,210। कभी कभी रेयर केस होता है कि मान लो 16 को नीचे लिख दिया है ना, या छोटी संख्या नीचे लिख दी, अदरवाइज जनरली 95% छोटी संख्या ऊपर और बड़ी संख्या नीचे आती है। तो 2018 का 17,210 परसेंटेज निकालेंगे, क्योंकि यहाँ लगभग की बात हुई है तो लगभग हमारा जो आंसर निकलेगा 94 निकलेगा। दीपशिखा कितना हुआ बेटा? 10,020 किसका निकाला? बच्चे सिर्फ जोड़ना है, स्पीड बढ़ाओ जोड़ने की। बहुत से क्वेश्चन प्रियंका गलत किए इस बारी, एनटीए ने बहुत से क्वेश्चन किए हैं गलत, क्योंकि उसका रीजन ये है कि बहुत सारे बच्चों ने क्लेम भी नहीं किया। क्लेम एक बारी अगर आप ठीक तरीके से करने लग जाओगे ना तो उनको भी समझ में आने लग जाएगा कि नहीं भाई इजी है ना ये वाला क्वेश्चन। सिर्फ टोटल कर लो 2016 का, 2000 आपका 18 का, और उसके बाद 16 की डिजिट को लिखो ऊपर, 18 की डिजिट को लिखो नीचे, क्योंकि परसेंटेज बोला जाता है तो मल्टीप्लाई करना होता है 100 से, 100 से मल्टीप्लाई किया 93 पॉइंट समथिंग आएगा, जिसको हमने लमसम अमाउंट लिखा है 94%। ठीक है, राधे राधे सविता। क्वेश्चन नंबर 5, अभी आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन इजी है, ट्रस्ट मी, डीआई का ये क्वेश्चन इजी है, हालाँकि थ्योरी देखिएगा अभी कैसी होगी। नगर डी में 2018 में, अब नगर डी कहाँ है हमारा, ये रहा नगर डी में 2018 में भवनों की संख्या में पिछले वर्ष की तुलना में, पिछला वर्ष कौन सा है 2017, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई डी में। इन्होंने क्या कहा, अब बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इन्होंने कहा 2000 हमारा समझदार लोग बच्चे तुरंत समझ जाएंगे क्या 2018 में निर्मित भवनों की संख्या में कितने प्रतिशत। अब पिछले वर्ष की बात करी, पिछला वर्ष हमारा 2017, तब थी हमारी 3500, 3500 से हमारी वृद्धि हुई है कितने की, 100 की वृद्धि हुई है। कितने की वृद्धि हुई है, डिफरेंस पता होना चाहिए। किससे निकालते हैं, पुराने साल से। तो हम क्या करेंगे, 3500 3600 माइनस 3500, नीचे किसको लिखेंगे, पुराने साल को, इंटू कर देंगे 100, यानी हमारे सामने ऊपर आ जाएगा, या तो सीधा सीधा 100 लिख दो अगर आपको भाई माइनस करना ही नहीं है, डायरेक्टली आपको आंसर पता है। यहाँ से 0 0 हटा दो, ये 0 0 हटा दो, अब सीधा सीधा यहाँ से आप डिवाइड कर दो, या तो 5 से डिवाइड करना शुरू करो, आंसर आपको अपने आप ही मिल जाएगा। ये पी वाई क्यू है, ये दिसंबर का Question Paper है जो इस समय कहीं भी अवेलेबल नहीं है। आ, बेटा जून का देना है आपको। आ, जो हमारी क्लास रहती है बेटा 8:30 बजे की रहती है, ठीक है, 8:30 बजे आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी जो Question Paper की क्लास है बहुत जल्दी मैं दोपहर में क्लास स्टार्ट करने वाली हूँ, तो I request to all of you video के डिस्क्रिप्शन से सब लोग Telegram और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि मेरी कोई भी क्लास आपसे मिस ना हो, ठीक है। और इसका पीडीएफ भी मैं दूंगी आप लोगों को, तो ये मत सोचना कि अभी नहीं आया मुझे तो पता नहीं कैसे आएगा, इसका एक्सप्लेनेशन मिलेगा, सब समझ आएगा। तो नेहा क्या आंसर होगा? नेहा ने कहा है बी, और बच्चे बिल्कुल सही है आपका आंसर। क्या कहा, डिवाइड कर दो, चाहो तो 5 से डिवाइड कर दो, सही आंसर आएगा 2.85%, 2.85%। वेरी गुड जॉब बेटा, बहुत बढ़िया जुल्फी, है ना। दिन में Question Paper की क्लास करेंगे क्योंकि अब टाइम नहीं है और पेपर काफी डिफिकल्ट हो गए हैं, है ना, तो इसी वजह से हम रात को करेंगे थ्योरी क्लास और दिन में करेंगे Question Paper की क्लास, क्योंकि Question Paper भी समझना जरूरी है, वहां से क्वेश्चन आते हैं। चलो यहाँ पर ये क्वेश्चन समझ में आ गया। ये तो क्वेश्चन थे डीआई के, डीआई के क्वेश्चन जिसको समझ में आ गए जल्दी से भाई एक बार वीडियो को लाइक कर दो और एक बार थम्स अप करके बता दो कि भाई समझ में आ गई चीजें। डीआई के क्वेश्चन समझ में आ गए सबको? आगे बढ़े अब हम लोग। दिसंबर का लेटेस्ट Question Paper है ये, 7 दिसंबर का Question Paper, 6 दिसंबर का मैंने करवा दिया है, 7 दिसंबर है ये। फर्स्ट वाले में 530 आता है, कौन सा वाला वंदना? केपी अभी मैं दिन में टाइम बताती हूँ, ठीक है, मैं दिन में टाइम आप लोगों को बताऊंगी, थोड़ा सा टाइम देर को मेरे, अ, मुझे देना, ठीक है, थोड़ा सा टाइम मुझे चाहिए, फिर मैं बताती हूँ।
ठीक है, इजी था। अभी ये वाला क्वेश्चन को कौन सॉल्व करेगा? Which of the following are true about persistent organic pollutant means POP? POP के संबंध में इनमें से कौन सी चीज सही है? क्वेश्चन नंबर सिक्स। अभी डीआई इजी था कि ये ज्यादा इजी है? डीआई इजी है कि ये थ्योरी? देख सकते हो बेटा, यहाँ पे ये क्वेश्चन इन्वायरमेंट का है। अब इस इन्वायरमेंट के क्वेश्चन के लिए आपके सामने है पाँच ऑप्शन ये, और इसमें से आपको यहाँ पर ऑप्शन चूज करना है। सोचो, अब पीओपी के बारे में जानना पड़ेगा। अच्छा, क्लास में समझ में आ जाता है। <laughs> प्रैक्टिस चाहिए बेटा, हर एक चीज की प्रैक्टिस चाहिए। विदाउट प्रैक्टिस तो मैच भी नहीं जीत सकते ना हम लोग। हर एक चीज की प्रैक्टिस है और यकीन मानिए क्वेश्चन पेपर का पूरा पूरा पीडीएफ अवेलेबल है वाईसीटी का आपके सामने। वाईसीटी यानी यूथ कंपटीशन से आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ये ऑलरेडी मैंने टेलीग्राम पर जो है पीडीएफ डाल रखी है, आप लोग वहां पर भी जो अवेलेबल है टेलीग्राम पे ज्वाइन करिए, फाइल सेक्शन पे, और फ्री में प्रैक्टिस स्टार्ट करिए, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स सही आंसर है option number C, A B D E, A B D और ई। तो सबसे पहले यहाँ पर जान लो, दीर्घकालिक या दीर्घस्थायी यानी जो लंबे समय तक कार्बनिक प्रदूषक हैं, पीओपी जिनको कहा जाता है, कैसे रासायनिक पदार्थ हैं, उनकी विशेषताएं सिर्फ इतनी ही नहीं है, ये भी है कि पर्यावरण में दीर्घकाल तक उपस्थित होते हैं। दीर्घकालिक है भाई, देर तक बने रहते हैं। मानव स्वास्थ्य पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। सजी, सजीवों के फैटी एसिड से संचित होते हैं। ये अत्यधिक व्यापक है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से आर्कटिक तक मौजूद है। अक्सर खाद्य जल में संचित होते हैं, विषाक्त संकेंद्रण तक पहुंचते हैं। लौह मंदकों के रूप में निर्गंधी कारकों में इनका व्यापक प्रयोग होता है। ना चिपकने वाले जलावरोधक दागरोधी उत्पादों में प्रयुक्त कुछ रसायनों को पीओपी के रूप में श्रेणीबद्ध किया जाता है। आपसे पूछा जा सकता है पीओपी के एग्जाम्पल कौन से हैं, तो डाइऑक्सिन, डाइऑक्सिन इस बार बहुत पूछा गया क्वेश्चन है। पीसीबी का फुल फॉर्म पूछा जाता है, पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफेनाइल्स। नोट कर लीजिएगा ये जो एक्सप्लेनेशन है बिकॉज एग्जाम में आएंगे। फ्यूरॉन, ऑर्गेनोक्लोरीन, कीटनाशक, जबकि वाष्पशील कार्बनिक यौगिक वीओसी का फुल फॉर्म भी आता है। वाष्पशील कार्बनिक यौगिक कार्बनिक प्रदूषक है तो वो नहीं है। यहां से ये मत सोचिएगा सिर्फ एक्सप्लेनेशन है, तो यहाँ पर एग्जाम में इस एक्सप्लेनेशन से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, अब 1901 की बात करिए, कब की बात कर रहे हैं या लोग 1901 की बात कर रहे हैं, सोचो अपने प्री इंडिपेंडेंस की बात करें। शिमला में आयोजित प्रथम शैक्षिक सम्मेलन की निम्न में से कौन सी अनुशंसाएं थी? यानी 1901 का जो रिकमेंडेशन है वो आपको बताना है। पहला, फर्स्ट एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की रिकमेंडेशन। हम लोग अभी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पढ़ते हैं, लेकिन अब ये लोग पीछे भी जाने लग गए हैं और पीछे जाने की वजह से ये लोग 1901 की शिमला की बात कर रहे हैं, जो फर्स्ट एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस हुआ था उसके क्या रिकमेंडेशन थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, यानी अब आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जो प्री इंडिपेंडेंस है और जो पोस्ट इंडिपेंडेंस है प्लस एनईपी 2020, ये सारी चीजें आपको पढ़नी पढ़नी है। ये ही पता चलता है कि जो लेटेस्ट एग्जाम में पैटर्न कैसा आ रहा है और जो लेटेस्ट ट्रेंडिंग चल रहा होता है ना, उसी से चीजें आती हैं एग्जाम में। हो सकता है किसी कमेटी के रिकमेंडेशन पूछ ली जाए, कोठारी की जो है रिकमेंडेशन पूछ ली जाए। क्वेश्चन नंबर सेवन सही आंसर है option number C D E, भारतीय विश्वविद्यालयों का संपूर्ण सुधार, भारतीय शिक्षा के महानिदेशक की नियुक्ति, परीक्षाओं हेतु नियमों का समन्वय। 1902 में, 1901 में लॉर्ड कर्जन ने शिमला में एक शैक्षिक सम्मेलन बुलाया और 1902 में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? 1901 में सम्मेलन किया, 1902 में विश्वविद्यालय आयोग जो है उसके बारे में विश्वविद्यालय आयोग जो स्थापित किया गया वो किसके द्वारा किया गया? 1902 में किसके द्वारा किया गया? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है इस बार 1902 के बारे में, विश्वविद्यालय आयोग के बारे में, विश्वविद्यालय आयोग के लिए समिति बनाई गई थी किसके द्वारा? कितने लोगों को इसका आंसर पता है? Lord Curzon, very good KP. यही चीज है, कभी-कभी आपके Question Paper में ही आपका आंसर भी दिया होता है। तो लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन से इस बार बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं। अभी आप लोग जैसे जैसे दिसंबर का Question Paper देखोगे, जून का Question Paper देखोगे, आपको खुद समझ में आएगा कि मैडम सही बात कह रही थी कि यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एट, फैलेसी का एक क्वेश्चन है कि प्रदीप का मन गहन अंधकार युक्त और चमगादड़ों से भरी हुई गुफा है। यह कथन सादृश्यानुमान है जो केवल प्रकृति विवरणात्मक है। प्रदीप का मन गहन अंधकार युक्त है तथा चमगादड़ों से भरी हुई गुफा है। यह कथन सादृश्यानुमान है जिसमें कि युक्ति शामिल है। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने। फैलेसी के क्वेश्चन में अब जो चीजें आने लगी हैं वो क्या है आपका स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन, यानी इसके एग्जाम्पल पूछे जाएंगे। कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका ये लोग कैसे निकालेंगे, एग्जाम्पल से ही चेक करते हैं, तो एग्जाम्पल में ही इस तरीके की चीजें आती हैं। अब आपको ये बताना है कि यहाँ पे एनालॉजी से संबंधित जो क्वेश्चन है वो सही है, कौन सा, स्टेटमेंट नंबर वन, स्टेटमेंट नंबर टू। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, यानी यहाँ पर एक सही है और दूसरा जो है वो गलत है। इसकी प्रकृति विवरणात्मक है, विवरण दिया गया है, इसमें युक्ति आर्ग्यूमेंट है ही नहीं। आर्ग्यूमेंट कहाँ पे होता है, जहां पे हम क्यों क्यों की लगा दे, किस वजह से, क्वेश्चन होने लगे बीच में, आर्ग्यूमेंट हम करें। यहाँ पे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है, ये बताया गया है कि प्रदीप का मन गहन अंधकार युक्त चमगादड़ों से भरी, यानी एक एक्सप्लेनेशन दिया गया है, उसको डिस्क्रिप्टिव बताया गया है, लेकिन उसमें किसी भी प्रकार का आर्ग्यूमेंट नहीं है कि ऐसा क्यों है। डेट इज वाई जो स्टेटमेंट नंबर दो है वो गलत है। आर्ग्यूमेंट क्या होता है, यही होता है ना भाई, क्वेश्चन हमने किया और क्वेश्चन किस वजह से किया गया है ना, उसका होना चाहिए। हर्ष बिल्कुल टेंशन मत लो, जो चीज पढ़ाई जा रही बेटा उसको समझते हुए आंसर करोगे। देखो इसमें सिर्फ अगर ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन में ही आपको आंसर मिलेगा, बस आपको अपना दिमाग ओपन रखना है, ठीक है। ये विवरण दिया गया है केवल, ना कि इसमें युक्ति या आर्ग्यूमेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन, मेटा कम्युनिकेशन इस समय ट्रेंडिंग टॉपिक है, यही जरूरी है जानना कि क्या-क्या टॉपिक पूछा जा रहा है, जिससे कि आप लोग गूगल बाबा को भी बोल सको कि भाई ये टॉपिक हमें दिखाओ। मेटा कम्युनिकेशन एक्सप्लिसिट क्या है, इम्प्लिसिट क्या है, वर्बल क्या है और नॉन वर्बल क्या है। मैचिंग में क्वेश्चन है। एक्सप्लिसिट जिसमें कि ऑलरेडी मतलब है किसी चीज का क्लियर होना, अंतर्निहित यानी किसी चीज में कोई बात का विद्यमान होना, शाब्दिक यानी बोला जाने वाला, नॉन वर्बल या नहीं बोला जाने वाला। उसके एग्जाम्पल दिए गए हैं, आपको सिर्फ एग्जाम्पल मिलाने हैं। समझते चलोगे सब समझ में आएगा बेटा। क्वेश्चन नंबर नाइन, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। एक्सप्लिसिट क्या होता है? अन्य लोगों के संप्रेषण व्यवहार पर टिप्पणियां करना, comments on other communication behaviour, साफ साफ किसी के जो है बिहेवियर पे कमेंट कर देना, ठीक है। फिर आता है एम्प्लिसिट। एम्प्लिसिट क्या चीज होती है? सार्केस्टिक रिमार्क यानी व्यंग्यात्मक अभियुक्तियां। उसके बाद आता है वर्बल, जिसे हम कहते हैं शाब्दिक, गैर शाब्दिक व्यवहार के बारे में टिप्पणियां, कमेंट्स करना। नॉन वर्बल क्या हो गया हमारा? मुस्कुराहट के साथ, यानी हमने बिना कुछ बोले हमने अपना जेस्चर चेंज किया, an aggressive gesture modify with a smile. Sign language, gesture हमारा जो है, है ना, ये सारी चीजें किस में आती है? नॉन वर्बल में आती हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का क्या आंसर है? Question number nine, answer number B, एकदम ऑप्शन नंबर बी। चेतना, एक बारी वीडियो का क्वालिटी इनहेंस कर लो आप चाहो तो, क्योंकि एग्जैक्ट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे गए हैं। अगर मैं कहूँ कि भाई ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं तो ये एग्जाम में ही क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्योंकि सात दिसंबर का ये क्वेश्चन पेपर जिसको हम आपको सॉल्व करवा रहे हैं। थोड़ा सा वीडियो की क्वालिटी इनहेंस कर लीजिए, क्योंकि अब वो लोग टेक्स्ट में नहीं देते हैं, इमेज में देते हैं, जो ये क्वेश्चंस देते हैं। दैट इज वाई वो इमेज को सेट करने में एक ही स्क्रीन पे डिफिकल्टी थोड़ा सा होता है, है ना। चलो एक क्वेश्चन और लीजिए, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का बौद्ध मॉडल, बुद्धिस्ट कम्युनिकेशन से क्वेश्चन आ रहा है आपका, नोट डाउन कर लीजिए, नया सिलेबस है ये आपका, बुद्धिज्म, बुद्धिस्ट कम्युनिकेशन। हम लोग कहते हैं ना क्या अपडेट करेगा यूजीसी एनटीए, यही अपडेट करेगा आपको कि और क्या-क्या चीजें हम, हम आपसे पूछ सकते हैं, ऑलरेडी पूछ रहे हैं वो बौद्धिक मॉडल, बुद्ध का मॉडल। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी सी, डी और E. Symmetrical relation, conscious through interaction, verifiability of communication, यानी अंतर्वैयक्तिक संचार, दो व्यक्तियों के बीच संप्रेषण की स्थिति, अंतर्व्यक्ति जब दो या दो लोगों के बीच में बात हो रही हो, दो तरफा प्रक्रिया, दो व्यक्तियों के प्रत्यक्ष संपर्क और उन दोनों व्यक्तियों की उपस्थिति में संभव है। जो अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण है किसके अंतर्गत होता है? बौद्ध मॉडल के अंतर्गत होता है। और बौद्ध मॉडल में सम्मित संबंध, बातचीत के माध्यम से सहमति और संप्रेषण की सत्यापनीयता, है ना, कितना कोई चीज वेरीफाई है उस पर जोर देता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर सी, और ये नया जो है क्वेश्चन है जो यहाँ से पूछा जा रहा है, इसलिए प्लीज इसको सब लोग नोट डाउन कर लेना। चलो भाई पवन, अब इस क्वेश्चन का आपको आंसर करना है। स्वयं प्रभा का चैनल सात कौटिल्य निम्नलिखित में से किन विषयों से संबंधित है? जल्दी से आंसर करिए। स्वयं प्रभा के ऐसे ही चैनल आ रहे हैं एग्जाम में कि किसको यूजीसी के तरफ से लाया जा रहा है, उस चैनल का नाम क्या है, या इग्नू की तरफ से जो चैनल शुरू किए जा रहे हैं वो कौन से हैं, ठीक है। प्रियंका का कहना है मैथ्स और कॉमर्स, देखते हैं सही है या नहीं। सही आंसर है सी, यानी इकोनॉमिक्स, कॉमर्स और फाइनेंस। कौटिल्य किससे संबंधित है? आपके इकोनॉमिक संबंध। कौटिल्य का भाई दूसरा नाम क्या था? चाणक्य नाम था, तो चाणक्य अर्थशास्त्र से संबंधित थे। इकोनॉमिक्स आपकी वाणिज्य में भी आती है, यानी कॉमर्स में आती है, और कॉमर्स, फाइनेंस, इकोनॉमी, ये सारी चीजें एक ही चीज से संबंधित हैं। तो स्वयं प्रभा का चैनल सात कौटिल्य अर्थशास्त्र, वाणिज्य और वित्त विषयों से संबंधित है। चाणक्य किसके थे भाई? अर्थशास्त्र के ही थे ना, फाइनेंस के ही थे ना। तो स्वयं डीटीएच चैनल का एक समूह है जो स्वयं के मंच से शैक्षणिक सामग्री प्रस्तुत करता है। चैनल एक में कभी-कभी चैनल नंबर एक में पूछ लिया जाता है कि एक में क्या है, दो में क्या है, तीन में क्या है, या चैनल नंबर चार का नाम क्या है, जल्दी से कमेंट करिए। मान लीजिए हमें अगर गृह विज्ञान की क्लास लेनी है, अगर इस तरीके से आ जाए तो क्या होगा? मनीषा बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बच्चे, जो चीज मैं जब पढ़ाऊं बस उस पर ध्यान रखो। जैसे मैंने अभी एक आपसे क्वेश्चन किया है, ठीक है, मैंने आपसे एक क्वेश्चन किया, अब आपको सिर्फ मेरे सामने जो स्क्रीन है, जो पीडीएफ है, उसको देखना है, प्रेजेंटेशन पे ध्यान दीजिए, क्योंकि मैं क्वेश्चन के साथ आपको आंसर भी दिखाती हूँ। अब आपको अपना दिमाग ओपन करना है। अगर मैंने पूछा कि अगर मुझे गृह विज्ञान की क्लास लेनी है तो मुझे कौन से चैनल पर मिलेगी? Very good Priyanka, Saraswat channel पर मिलेगी मुझे गृह विज्ञान की क्लास। तक्षशिला विश्वविद्यालय के स्टूडेंट थे चाणक्य, वेरी गुड। तक्षशिला जो था, जो हमारा प्राचीन विश्वविद्यालय तक्षशिला, जो हमारे प्राचीन स्कॉलर रहे हैं, जैसे हमारे पाणिनि रहे हैं, है ना, जैसे हमारे चाणक्य या जिसको हम कह सकते हैं कौटिल्य रहे हैं, तो ये बता सकते हो ये तक्षशिला सबसे पहले बना है या अगर हम बात करें भारत का जो है हमारा नालंदा है पहले। सबसे प्राचीन यूनिवर्सिटी भारत की कौन सी है और विश्व की कौन सी है? ऐसे ही याद करना है, याद रखना। मान लो किसी को लॉ से संबंधित, हमें अगर लॉ से संबंधित अगर हमें चैनल देखना है, चैनल नंबर छः छः देखना पड़ेगा। अगर हमें मान लीजिए हम आयुर्वेद या योग से संबंधित चैनल देखना चाहते हैं तो हमें चैनल नंबर दो देखना है, कौन सा संस्कृति। ऐसे ही क्वेश्चन बेटा बन के आएंगे। अब इसीलिए मैं आप लोगों से कह रही हूँ, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ ना, इस तरीके से पढ़िए कि चैनल नंबर चार में क्या है। वेरी गुड शनाया। अगर मुझे मनोविज्ञान पढ़ना है तो कौन सा चैनल हम देखेंगे, उसका नाम क्या है। सामाजिक विज्ञान देखेंगे तो उसका नाम क्या है। कौन से ऐसे चैनल हैं जो इग्नू की तरफ से पढ़ाए जाते हैं, कौन जो है सीईसी की तरफ से पढ़ाए जाते हैं, कौन से यूजीसी की तरफ से है। देखो सबसे पहले आई थी तक्षशिला, लेकिन तक्षशिला इस समय कहाँ है, वो पाकिस्तान में है, तो ये विश्व की मान सकते हैं। तक्षशिला कहाँ है, पाकिस्तान रावलपिंडी में। वहीं अगर हम नालंदा की बात करें, क्योंकि अब ये तक्षशिला पहले भारत में थी, अब चली गई पाकिस्तान में, तो हम भारत की नालंदा मान सकते हैं और ये दोनों ही हेरिटेज में मानी जाती हैं। तो भारत की अगर हम बात करें प्राचीन यूनिवर्सिटी तो वो नालंदा मानी जाएगी, ठीक है। और अगर विश्व की मानेंगे तो वो तक्षशिला, क्योंकि तक्षशिला सबसे पहले थी। और ये जितने भी अपने कौटिल्य हैं, जो अपने पाणिनि हैं, ये सब तक्षशिला से ही पढ़े हुए हैं। चलो एक क्वेश्चन सॉल्व कर लो जल्दी से, ये वाले कोडिंग वाले क्वेश्चन आ रहे एग्जाम में, तो जल्दी से एक बारी चेकिंग हो जाए जरा इस क्वेश्चन के लिए, कितने लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर कर पाएंगे। टाइम स्टार्ट कर रही हूं अब, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करिए। सीरीज है एक, है ना, उस सीरीज में आपको ध्यान रखना है।
उनका ईयर भी याद रखना है कि भाई ईयर क्या रहा है नालंदा का या तक्षशिला का या हमारी और कौन सी एंशियंट यूनिवर्सिटीज हैं। क्वेश्चन नंबर 19 सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ध्यान से देखिए यहाँ पे ए बी ए है ना, फिर उसके बाद A B C, A B C, A B C, same ऐसे ही पैटर्न रिवर्ट हो रहा है, A B C, A B C है ना। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा option number 1, question number 9। D होगा कि ए होगा? ए बी सी, भाई ध्यान से देख के बताओ भाई, एक ए बी सी ये रहा तो यहां पर भी ए बी सी आना चाहिए, यहां पर भी एक सी आना चाहिए। पैटर्न करिए, ठीक है जी, समझ में आ रहा है? अरे वाह, एक और क्वेश्चन है भाई, कौन सा सभी शैक्षणिक पुरस्कारों जैसे कि प्रमाण पत्र, डिप्लोमा, डिग्री, मार्कशीट आदि का ऑनलाइन स्टोर है? यानी जहां पे आप अपना जो है, अ, एजुकेशनल या एकेडमिक अवार्ड रखते हो वो कौन सी जगह है? ऑनलाइन स्टोर बताना है आपको, ठीक है। शिल्पी ए ही होगा, वेरी गुड। ज्ञान सिंह जल्दी से बेटा फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर करो। गीता, पूनम, क्वेश्चन नंबर 20 फटाफट आंसर करिए। प्रियंका ने कहा है नेशनल एकेडमिक डिपॉजिट, सही है कि नहीं भाई? वेरी गुड, सही आंसर है नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी। भारत सरकार की एक पहल एक शैक्षणिक पुरस्कारों का ऑनलाइन स्टोर जिसमें शैक्षणिक संस्थानों, बोर्ड, पात्रता मूल्यांकन निकायों के द्वारा डिजिटल प्रारूप में दर्ज किए गए प्रमाण पत्र, डिप्लोमा, डिग्री, मार्कशीट को भी शामिल किया जाता है। तो यहाँ पे गाइस आपके सामने ये क्वेश्चंस जो आपके लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए और I hope कि आप लोगों को अच्छे लगे होंगे। जिनको भी अच्छे लगे हैं और जिन्होंने भाई चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, I request to all of you जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे चेक कर लीजिए, वहां पे लिंक्स दी हुई हैं, लिंक्स में टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप, जिससे कि क्लासेस मिस ना हो, सारी अपडेट मिलती रहे। और इसका पीडीएफ आपको हमारी वेबसाइट से मिल जाएगा। वेबसाइट में हमारा आर्टिकल है UGC-NET दिसंबर 2023, ठीक है, दिसंबर 2023 क्वेश्चन पेपर। तो क्वेश्चन पेपर के, अ, जो है आर्टिकल पे जाके इस पीडीएफ को आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, वीडियो को एक लाइक और एक शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अटेंड करिए क्लासेस को, जिससे कि हमें आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल सके और एग्जाम आने तक तो सारा टेंशन ही खत्म हो जाए, ठीक है। चलो, thank you very much, God bless you.